नमस्कार। विधानसभा चुनाव अब बिल्कुल सिर पर हैं। मध्य प्रदेश में एक बात कही जाती है कि हम उद्योगों को और उद्योगपतियों के विकास की बात कर रहे हैं। आज हम खड़े हैं रिछाई इंडस्ट्रियल एस्टेट Jabalpur में। लगभग पाँच दशक हो गए हैं इस क्षेत्र को इंडस्ट्रियल एस्टेट बनाए हुए, लेकिन इधर आकर ऐसा लगता नहीं है कि ये पाँच दशक पुराना है। ये उद्योगपति अपनी मेहनत, अपनी हिम्मत से इन उद्योगों को चला रहे हैं। मध्य प्रदेश की अगली सरकार में भी मूल मुद्दा है उद्योग और विकास का। आज हम इन उद्योगपतियों के पास चलेंगे जो अलग-अलग उद्योगों से संबंधित हैं, निर्माण कर रहे हैं, निर्यात कर रहे हैं, क्योंकि मध्य प्रदेश में भी औद्योगिक विकास तो हुआ है, लेकिन कुछ क्षेत्र विशेष का। यदि हम मालवा की बात करेंगे, हम पीथमपुर की बात करेंगे और उसके बदले यदि हम महाकौशल के उद्योग और उद्योगपतियों से बात करेंगे तो दोनों में बहुत अंतर है। हमारे यहाँ जो बाहर के उद्योगपति हैं वो नहीं आते हैं। हमारे यहाँ वो उद्योगपति हैं जिन्होंने अपनी हिम्मत, अपनी ताकत और अपनी मेहनत से यहाँ पर उद्योग जमाए हैं और देश में नाम कमाया है। तो सबसे पहले हम चलते हैं उद्योग, रिछाई उद्योग के क्षेत्र में जसवानी जी के पास। जसवानी साहब, आपका नाम क्या है, आप किस पद पर हैं?
मैं डी आर जेसवानी, महाकौशल उद्योग संघ में मैं अध्यक्ष के पद पर हूँ और मेरी खुद की इंडस्ट्री है अतुल इंडस्ट्रियल कॉरपोरेशन के नाम से, औद्योगिक क्षेत्र आधारताल में।
क्या परेशानियां हैं, नई सरकार आने वाली है, क्या नीतियों से आपको परेशानियां हैं, क्या चाहते हैं आप अगली सरकार से?
इस समय परेशानी की यदि आप बात करते हैं तो परेशानियां तो कभी ऐसा समय न पहले रहा है, न कभी भविष्य में मुझे लगता आएगा कि परेशानियां ना हों। परेशानियां शुरू से रही हैं, वर्तमान में भी हैं, आगे भी रहेंगी। इसके लिए हम लोगों को मानसिक रूप से तैयार रहना पड़ेगा। लेकिन परेशानी इस तरह की ना हो कि उद्योग संचालन संचालन करने में दिक्कत खड़ी हो जाए, उद्योगों का अस्तित्व ही ख़त्म होने की कगार पर आ जाए, ऐसा ऐसी परेशानी नहीं होना चाहिए। मैं आपको बताना चाहूँगा, जब देश आज़ाद हुआ सन उन्नीस सौ सैंतालीस में, Jabalpur एक पिछड़ा क्षेत्र था। यहाँ की जनसंख्या भी बहुत कम थी। औद्योग उद्योग के नाम से यहाँ पर इन्हें गिने उद्योग थे, दो चार छः मात्र, उद्योग हुआ ही नहीं करते थे। लेकिन अब ये बड़े दुख के साथ करना पड़ रहा है, कहना पड़ रहा है कि शुरू में देश की बागडोर जिस पार्टी को मिली, उस पार्टी का परफॉर्मेंस ऐसा नहीं रहा जिससे जिसके कारण औद्योगिक विकास हो सके। मुझे याद है जब मैं स्कूल में पढ़ा करता था तो औद्योगिक क्षेत्र आधारताल खुलने वाला है ऐसा सुन, सुना करते थे।
जब मैं हायर सेकेंडरी पास करके निकला तो औद्योगिक क्षेत्र आधारताल की स्थापना हुई। हम एक बार घूमने गए, देखा तो बहुत सारे शेड, इंडस्ट्रियल शेड बने हुए हैं, उद्योग मात्र दो चार संचालित हो रहे हैं, उद्योग चले चलते ही नहीं थे। बाद में जैसे समय गुजरता गया गुजरता गया और Jabalpur की जनसंख्या क्यों बढ़ी, यहाँ पर सिर्फ सुरक्षा संस्थान के कारण।
जसवानी जी क्षमा कीजिए, मैं आपको टोक रहा हूं बीच में।
जी जी
हम भविष्य की बात करें, हो चुका सत्तर वर्ष हमने गुजार दिए आज़ादी के बाद, हम नई सरकार से क्या क्या उम्मीदें करते हैं?
ठीक है, मैं भविष्य जी जी हाँ, मैंने पूर्व के मामले में सिर्फ दो सेंटेंस कहना चाहूँगा, सिर्फ दो सेंटेंस ये कहना चाहूँगा कि पिछले दस वर्ष से यहाँ पर औद्योगिक विकास हुआ है, लेकिन अपेक्षित औद्योगिक विकास नहीं हुआ है। अब भविष्य में हम ये चाहते हैं, आगामी विधानसभा के चुनाव के बाद चाहे भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने, चाहे congress की बने या किसी अन्य पार्टी की बने, हम अपेक्षा ये करेंगे कि औद्योगिक विकास हो और महाकौशल क्षेत्र जो औद्योगिक दृष्टि से पिछड़ा है वो उत्तरोत्तर तरक्की करे, औद्योगिक विकास की बाढ़ आ जाए, ऐसी हमारी अपेक्षा है। जैसा कि आपने बात किया मध्य भारत की औद्योगिक क्षेत्र पीथमपुर और दूसरे क्षेत्र जहां पर औद्योगिक विकास दिखता है, Jabalpur और उसके आसपास आसपास भी औद्योगिक विकास दिखना चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है। वर्तमान में जो औद्योगिक क्षेत्र रिसाई हो या आधारताल हो या दूसरे अन्य औद्योगिक क्षेत्र हो, यहाँ पर 99% इंडस्ट्री चलती हैं, लेकिन ये पर्याप्त नहीं है, हम इसको पर्याप्त नहीं मान रहे हैं। बहुत सारी ज़मीन और भी औद्योगिक उद्योग विकास विभाग के पास है, हम चाहते हैं नए नए इंडस्ट्रियल एरिया खुलें, उद्योग औद्योगिक विकास हो, अधिक से अधिक इंडस्ट्रीज खोलें, ये हमारी भावना है। और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की का जो नारा है शासन का, वो सार्थक सिद्ध होना चाहिए। धन्यवाद।
गुप्ता साहब, उद्योगपतियों को सबसे बड़ी शिकायत होती है बिजली, पानी और सड़क।
सर बिल्कुल ठीक है।
आप लोग पिछले पचास सालों से यहाँ उद्योग चला रहे हैं, आपका तो सबसे पुराने उद्योगों में से एक है।
आ,
इन सरकारों के, congress की सरकार आई, भाजपा की सरकार आई, आती जाती रही, अगली सरकार भी आने वाली है। क्या स्थितियां हैं उद्योगों की?
आ, मैं इसमें दो बातों पे बहुत संक्षिप्त में ध्यान दिलाना चाहूँगा और मेरी अपेक्षा है जो भी सरकार आए, चाहे bjp की हो चाहे congress की हो, पिछले हम जब chhattisgarh और, और madhya प्रदेश एक था तब हमारे पास भरपूर बिजली थी, लेकिन अलग होने के बाद कुछ चूँकि क्षेत्र chhattisgarh में चला गया होगा, लेकिन अभी हमें ये बताया जाता है कि हम 24 घंटे बिजली दे रहे हैं, लेकिन ऐसी बिल्कुल भी स्थिति नहीं है। उद्योगों में Jabalpur शहर के अंदर कहने के लिए 24 घंटे बिजली है, लेकिन क्वालिटी बिजली नहीं है। लगभग रोज़ तीन से चार बार शटडाउन होता है। मेरा जो उद्योग है वो कंटिन्यूअस प्रोसेस वाला उद्योग है, जहां पर यदि एक मिनट के लिए भी बिजली जाती है तो करीब चार घंटे का लॉस होता है, जिसमें लगभग लगभग चालीस से पचास हज़ार रुपये का खर्चा आता है। तो ऐसे केसेस में हम बहुत बार पहले भी एसोसिएशन की तरफ से भी डिपार्टमेंट से, आईएएस अधिकारियों से और जो चेयरमैन है हमारे madhya pradesh इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के, सबसे संपर्क किया है। उन्होंने कहा है कि हमारे पास या तो अपनी असमर्थता जाहिर करते हैं, या कई बार कहते हैं कि टेक्निकल इश्यूज़ हैं, कई बार कहते हैं बजट नहीं है। मेरी अपेक्षा यह है कि बिजली पर जरूर ध्यान लिया जाए, ध्यान दिया जाए। बिना बिजली के तो मैं नहीं समझता किसी भी स्टेट में कोई भी उद्योग रन कर सकता है, और ऐसी बिजली जो चौबीस घंटे में तीन से चार बार जाती है वो किसी काम की नहीं है। इससे अच्छा है कि उद्योग बंद कर दिए जाएं।
सर, आपका नाम आपके इस उद्योग से संबंधित है?
मैं कपिल खत्री, ज्योति इंडस्ट्रीज से।
जी, ये बताइए कि हर सरकार कहती है कि हमने उद्योगियों के लिए जो नए स्टार्टअप्स आ रहे हैं, नए उद्योगपति अपने शहर में, देश में, प्रदेश में उद्योग लगाना चाहते हैं, उनके लिए सारी सुविधाएं कर रहे हैं, सब कुछ सरकार कहती है सिंगल विंडो कर दिया है।
जी।
आप एक यंग उद्योगपति हैं, आपको लगता है कि जो कहा गया है अभी तक वैसा हुआ है या आगे आप क्या चाहते हैं?
जी। नहीं, मेरे हिसाब से जो उद्योग नीतियों में बदलाव होने चाहिए, जो यहाँ पे जो उद्योग नीति बनी हुई है, जैसे आप डीआईसी से जाएंगे, लैंड अलॉटमेंट कराएंगे, लैंड अलॉटमेंट में वो आपको दो साल का समय देंगे, आप उद्योग लगा दीजिए। अब ये आप बताइए, दो साल में क्या पूरी परमिशंस वो दे रहे हैं? क्या मैप सैंक्शन होते हैं? क्या पोल्यूशन से एनओसी मिलती है? क्या एमपीबी से एनओसी मिलती है? तो इन सब चीज़ों का क्या टाइम लिमिट सेट है? आपने तो बोल दिया कि हमने आपको लैंड दिया, दो साल में आप उद्योग लगाइए। तो उद्योग लगाने के लिए हमें क्या चाहिए? बिजली चाहिए। तो बिजली जब हम लेने जाते हैं तो हमें चक्कर लगाए जाते हैं, और यहीं कोई बड़ा उद्योग आता है तो उनके पास सरकार खुद पहुंच जाती है, आप लैंड भी लीजिए, आप बिजली भी लीजिए, हम आपको सब कुछ दे रहे हैं। और छोटे उद्योगपति को क्या मिलता है? कुछ भी नहीं मिलता है, क्योंकि उद्योग वो एक एक चक्कर यहाँ इस डिपार्टमेंट, तो एक चक्कर उस डिपार्टमेंट, एक चक्कर तीसरे डिपार्टमेंट। मेरे हिसाब से किसी को किसी भी काम को कार्य करने की सीमा तय होनी चाहिए कि हमने आपको लैंड अलॉटमेंट की है, छः महीने में इस इंडस्ट्री का मैप सैंक्शन होना चाहिए। ये सरकार को अपने अधिकारियों के ऊपर बाध्यता डालनी चाहिए। भैया छः महीने अगर एमपीबी की किसी कनेक्ट किसी ने कनेक्शन के लिए एप्लीकेशन डाला है तो वो कनेक्शन उसको दो महीने में क्यों नहीं मिला? ये ऊपर से अधिका, अधिकारी को जवाबदेही होनी चाहिए।
जवाबदारी, आपका कहना यह है कि हर जगह की एक जवाबदेही तय होनी चाहिए, वो डिपार्टमेंट कोई भी हो।
हाँ, डिपार्टमेंट कोई भी हो, भाई जो भी हम एप्लीकेशन।
बहुत सही बात कही आपने सर। मैं ये जानना चाहता हूं कि बड़े उद्योगपति जो हैं, जो इन्वेस्टर्स मीट में दिखते हैं, वो महाकौशल में और इन क्षेत्रों में क्यों नहीं आते?
अनिल गुप्ता, आयुर्वेदिक औषधियों का निर्माण करता हूँ। मुझे लगता है कि आ, जैसे पीथमपुर का आपने बोला या फिर मालवा के लिए बोला, तो शासन और केंद्र का कुछ झुकाव शायद आ, उनके प्रति ज़्यादा होगा। और जो हमारा महाकौशल क्षेत्र है, पिछड़ा है तो पिछड़ता ही जा रहा है और उसके पीछे शासन भी कहीं जवाबदेह है और उपेक्षा का महाकौशल शिकार है। अभी हमारे काफ़ी बंधुओं ने इंडस्ट्री के बारे में ये जो अपना महाकौशल क्षेत्र है और अपना रिछाई इंडस्ट्रियल एरिया है, Jabalpur उद्योगों में अत्यंत पिछड़ा हुआ है, ढेर सारी समस्याएं हैं। मुझे लगता है कि ढेर सारी समस्याएं उद्योगों ने हमेशा अपने बिहाफ पर झेली भी हैं और जो एमएसएमई, जो माइक्रो इंडस्ट्री है, हम लोग सबसे ज़्यादा रोज़गार को सृजन करने वाले लोग हम लोग हैं।
इसके बावजूद भी अपने दम पर संघर्ष को करते हुए छोटे शैशव से लेकर युवावस्था तक हम लोग सफ़र करते हैं, तो अपने दम पर समस्याओं को झेलते हैं। लेकिन इसके बाद भी मैं एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि मेरा जो अपना व्यक्तिगत विचार ये है कि सरकार आती हैं, भाजपा की आएगी, congress की आएगी, लेकिन मेरा जो मन है वो ये है कि देश में राष्ट्रवादी सरकार, हम विशेष इंडस्ट्री वाले हैं और धर्म से हिंदू भी हैं, तो हमें लगता है कि हमारा जो हिंदुत्व और जो राष्ट्रीयता है एक दूसरे के पर्याय हैं, और यदि हमारा राष्ट्रीयत्व और हिंदुत्व नहीं बचा तो मुझे लगता है कि हिंदुस्तान का भविष्य भी अंधकारमय होगा। तो हमें लगता है कि आ, सरकार जो आनी चाहिए, हम इस सरकार से लड़ेंगे, इस सरकार को कोसेंगे, गाली भी देंगे, लेकिन चाहते हैं कि हम विधानसभा में राष्ट्रवादी सरकार मध्य प्रदेश के अंदर आनी चाहिए। और चूंकि इस विधानसभा से राज्यसभा तय होती है और देश की राष्ट्रवादी सरकार को विभिन्न मुद्दे, जो राष्ट्रीय मुद्दे होते हैं, राम मंदिर से लेकर विभिन्न प्रकार के तीन सौ सत्तर से लेकर राज्यसभा में अटके रहते हैं, तो मुझे लगता है कि हम संघर्ष करेंगे, इसी भाजपा से करेंगे, लड़ेंगे, लेकिन वोट भारतीय जनता पार्टी को देंगे, हिंदुत्व का विकास करेंगे, राष्ट्रीयत्व का विकास करेंगे।
ये आपकी मर्जी है, ये आपका वोट है, सत्रह तारीख को आपको जिसको लगे उसको वोट दें। इस लेकिन हम ये चाहते हैं कि उद्योगपतियों में अभी क्या समस्याएं हैं और अगली सरकार से क्या चाहते हैं। सर, आपकी क्या उम्मीद है अगली सरकार से?
हाँ, मेरी सरकार से ये उम्मीद है, मैं अनिल अग्रवाल पहले परिचय दे दूँ अपना, जबलपुर पॉलिटेक्स यहाँ पे है और रिछाई में करीब पंद्रह साल से इंडस्ट्री चला रहा हूँ यहाँ पे मैं, और एक युवा युवा उद्यमी के रूप में ही मैं अपने को स्थापित किया था यहाँ पे और अपने से संघर्ष किया हूँ यहाँ आज तक, इन शॉर्ट।
जी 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 बिल्कुल ज़रूर सर। इन शॉर्ट, क्योंकि बहुत सारे,
ठीक है, तो मेरी ये उम्मीद है सरकार से कि हालांकि पंद्रह साल में निश्चित रूप से विकास हुआ है, इसको हम लोग मना नहीं कर सकते हैं, लेकिन अभी बहुत कुछ किया जाना बाकी है। सबसे पहले तो क्या होना चाहिए, जो उद्योगपति हैं यहाँ पे या उद्योग लगाने वाले लोग हैं, सरकार का उससे पूरा इंटरेक्शन होना चाहिए, प्लस जाके संवाद होना चाहिए, उसके लिए कोई कमेटी गठित करें, यहाँ की समस्याओं का समाधान सुने, मंथली माहवार बेसिस होनी चाहिए और उसका शासन के स्तर तक उस बात को पहुँचाया जाए यहाँ के उद्योगपति को, तभी शासन स्तर से उसका समाधान हो सकता है।
बहुत अच्छी बात कही आपने। आ, एक और उद्योग है जो सबसे ज़्यादा भारत में इस समय चल रहा है और चलने की उम्मीद में है, वो है खाद्य प्रसंस्करण। और हम आपसे चाहते हैं किस उद्योग से आप हैं और खाद्य प्रसंस्करण के लिए जैसा भी आपने चर्चा में बताया था कि क्या समस्याएं हैं,
मैं अशोक परियानी महा उपाध्यक्ष महाकौशल उद्योग संघ से हूँ। हमारा राइस इंडस्ट्री है, क्योंकि राइस इंडस्ट्री जो है एग्री एग्री फूड प्रोसेसिंग से आता है। तो चूँकि हमारे प्रदेश में जो है कृषि प्रधान प्रदेश है, हमारे एवं महाकौशल में कृषि कृषि प्रोड्यूसरों की प्रचुरता में उपलब्धता है और बहुत सारी संभावनाएं यहाँ एग्री बेस्ड इंडस्ट्री को बढ़ावा देने के लिए। पिछली सरकारों में बढ़ावा तो मिला निश्चित रूप से, लेकिन उतनी सुविधाएं या उतनी पॉलिसीज हमारे फेवरेबल नहीं बनी। आने वाली जो जो भी नई सरकार आती है, भले ही वही सरकार आए, हमारी शुभकामना है, लेकिन पॉलिसीज़ में जब निर्धारण होता है तो हम लोगों को ज़रूर शामिल किया जाए, क्षेत्रीय व्यवसायियों को या क्षेत्रीय इंडस्ट्रीज़ के प्रतिनिधियों को ज़रूर लिया जाए, जिसमें पॉलिसीज़ की जो जो समस्या है वो हम ही बता सकते हैं। वहाँ एसी में बैठ के जो निर्धारण हो जाता है वो पॉलिसी हमारे काम की नहीं रहती। हमारा जो मेन सरकार से अपेक्षा है, शासन से, अगली जो भी जो भी सरकार आए, कम से कम हम लोगों को उसमें पॉलिसी निर्धारण में हम लोगों को शामिल करें तो हम उसमें राष्ट्र के प्रोग्रेस में भी हमारा योगदान खूब रहेगा। और हम चाहते ही हैं जब इंडस्ट्री का विकास होगा तो देश का भी होगा, प्रदेश का भी होगा, हमारे क्षेत्र का भी होगा। हमारी ये अपेक्षा।
बिल्कुल परियानी साहब, बहुत अच्छी बात कही आपने कि जो भी पॉलिसियां बनाई जाती हैं वो इन उद्योगपतियों से चर्चा करके बनाई जानी चाहिए। सर, आपका नाम क्या है और आप किस किस उद्योग से हैं?
मैं मैं प्रवीण प्रवीण कुमार शर्मा, मैं एमुनेशन कंपोनेंट्स बनाता हूँ, शीट मेटल के जो कंपोनेंट होते हैं, फेरस नॉन फेरस। तो मैं सबसे पहले तो एक बात ये कहना चाहता हूँ कि Jabalpur पहले पूर्व से एक विकसित औद्योगिक क्षेत्र था। इस दृष्टिकोण से कह रहा हूँ कि यहाँ पर बड़ी बड़ी डिफेंस की इकाइयाँ थीं और ये शहर बसा भी उन्हीं की वजह से, और उनके ही जो बच्चे ब्रॉटअप हुए उन्होंने ही शहर में और दूसरे काम लगाए। हमारे यहाँ जो था ना, हमारे जो राजनेता रहे हैं उनमें राजनीतिक इच्छा शक्ति की कमी रही है, और जो लोकल madhya प्रदेश के राजनेता रहे हों, चाहे किसी भी पार्टी के रहे हों, वो बहुत ज़्यादा प्रीजुडिस थे। प्रीजुडिस ये थे कि वो उनकी नज़र में मालवा ही श्रेष्ठ था। अब मैं आपको बताता हूँ, हमारे क्षेत्र ने एक इतनी बड़ी, जितने भी उद्योग हैं ना वो कुछ भी नहीं, राई है, इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी को खो दिया, शायद आप लोग भी नहीं जानते होंगे इस बात को। अभी आज के परिप्रेक्ष्य में आप देखिए कि जो युद्ध चल रहे हैं, गल्फ में चल रहा है, रूस में चल रहा है, डिफेंस इंडस्ट्री में कहीं हरास हुआ है, कहीं डिप्रेशन हुआ है? जो चीज़ सैकड़ों में खरीदते थे, आज रशिया से हम लोग खरीद सैकड़ों, रशिया हमसे करोड़ों में मांग रहा है कि करोड़ों नग हमको दे दो, बम दे दो, वापस हम चलाएंगे। हमारे पास डिफेंस इंडस्ट्री थी, हमारे राजनेताओं ने मालवा को ही सब कुछ समझा, मालवा में ही विकास किया। और दुर्भाग्य की बात है कि हम लोगों ने कई कई टर्म लोगों को जिताया, वो केंद्र में हमारी बात को नहीं रख पाए, हमारी शक्ति को नहीं पहचान पाए। क्योंकि जब ये सरकार आई, मोदी जी की सरकार आई, तो जो, जो, जो जिसका डंडा उसकी भैंस, जो ताकतवर था उसने और इंडस्ट्रियल डिफेंस कॉरिडोर अपने क्षेत्र में कर लिया। एक आयातित नेता जो किसी और पार्टी से आया था, उसने अपने क्षेत्र में औद्योगिक कॉरिडोर कर लिया, हजारों करोड़ों अरबों रुपए का बिजनेस कर रहे हैं। हमारे यहाँ स्किल्ड मैन पावर लेके जा रहे हैं, हमारे यहाँ का ज्ञान लेके जा रहे हैं। अंग्रेज कोई मूर्ख तो थे नहीं, उन्होंने सेंटर में महाराष्ट्र और एमपी में, एमपी को भी ले रहा हूँ, अधोसंरचना डेवलप करी और यहाँ पर स्किल किया, कुछ तो कारण होगा उनका सोचने का। मगर ये जो प्रेजुडिस विचारधारा रही, महाकौशल के प्रति जो भेदभाव रहा, और हमारे जनप्रतिनिधि जिनको हम बार बार जिताते हैं और ये मान के चलते हैं कि हम बार बार जीतेंगे, ये बहुत ही गलत है। इन्होंने हमारे क्षेत्र की जो वैल्यू है उसको कम आका। अगर हम अभी ये उम्मीद करते हैं, हालांकि ये चांस
मैं आपसे एक इसी आपकी इंडस्ट्री से संबंधित बात करता हूँ। Jabalpur जो सुरक्षा संस्थान है केंद्र सरकार के, उसका सबसे बड़ा केंद्र है।
जी। जी। जी।
सात इंडस्ट्रीज Jabalpur में है और एक समय Jabalpur के लगभग 40 प्रतिशत लोग इन फैक्ट्रीज में काम करते थे जो अब घटते जा रहे हैं।
जी जी। जी जी। जी जी।
तो ऐसा बताया जाता है कि अब सुरक्षा संस्थानों में और जो सुरक्षा के उपकरण है उसमें निजी भागीदारी बढ़ाई जा रही है, तो उसमें आप आपको और हमारे शहर को कोई लाभ मिला है क्या?
जी। हाँ, निजी भागीदारी बढ़ी है। यही तो मैं कहना चाह रहा था, जो निजी उद्योग जो खुल रहे हैं आसपास, चाहे उत्तर प्रदेश में, हमारे यहाँ के कुशल जो रिटायर्ड अनुभवी लोगों को ले जाके वो वहाँ काम करवाते हैं, अपनी फैसिलिटी डेवलप कराते हैं, और हमारे यहाँ के जो उद्योग हैं, बड़े उद्योग, उनका ऑर्डर वो निजी क्षेत्र वाले ले जाते हैं। अब जब वो अपने क्षेत्र में उद्योग चलाएंगे तो नेचुरल बात है कि हमारे क्षेत्र के लोगों को तो काम देंगे नहीं। और रिछाई आधारताल में किसी ज़माने में सौ से ज़्यादा इंडस्ट्री थी जो डिफेंस का काम करती थी, अब हमारे रिछाई में तीन या चार बची होंगी मुश्किल से। तो इसका नुकसान तो है, फ़ायदा भी है, राष्ट्र को फ़ायदा है। मगर मैं बार बार ये कह रहा हूँ, क्योंकि आप मध्य प्रदेश के चुनाव के परिप्रेक्ष्य में बात कर रहे हैं, तो मैं उन राजनेताओं को कहना चाहता हूँ, आपने Jabalpur को कम आका, आपके पास कुबेर का खजाना था, आपने उसकी तरफ देखा नहीं, आपको मालवा में इंटरेस्ट था, तो भाई मालवा अकेला क्या कर लेगा, इतनी बड़ी चीज़ आपके पास थी, आपने उसको इस्तेमाल नहीं किया और दूसरी जगह कॉरिडोर जाने दिया। और वो कॉरिडोर इसलिए गया है कि वहाँ के राजनेताओं में इच्छा शक्ति थी, उनने अपनी पावर का इस्तेमाल करके वहाँ डिक्लेयर करा लिया, और आपके पास सब कुछ होते आप डिक्लेयर नहीं करवा पाए। आपने बहुत नुकसान किया है, आपने Jabalpur के साथ धोखा किया है, आपको इसका जवाब देना चाहिए, जीतो चाहे हारो, और आपका आपको हम जवाब देंगे इसका।
जरूर, एक एक ये जानकारी है कि आप लोग एक और परेशानी से जूझ रहे हैं, वो है संपत्ति कर की परेशानी।
धन्यवाद।
उद्योगपतियों पर संपत्ति कर लादा जाता है। श्रीवास्तव जी।
संपत्ति के बारे में तो आप ही बताइए।
मैं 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 हाँ मैं अतुल गुप्ता, प्रकाश मेटल्स का डायरेक्टर हूँ और उपाध्यक्ष भी हूँ यहाँ पे महाकौशल उद्योग में।
जी, आप एक बार फिर हमारे साथ उपाध्यक्ष जी हैं जो संपत्ति कर के विषय में बताएंगे।
संपत्ति कर में हम लोग पिछले पंद्रह साल से लड़ाई लड़ रहे हैं। जब हमें ये ज़मीन दी गई थी, गवर्नमेंट की लीज होल्ड ज़मीन है, मालिकाना हक गवर्नमेंट का है और इस पर उस वक्त कोई संपत्ति कर नहीं लगता था। अचानक एक रात एक नोटिस आता है कि इस पर संपत्ति कर लगेगा, जो कि कानून और किताबों के हिसाब से और के हिसाब से ये सही नहीं है, उचित नहीं है। उसके बाद भी हमारी कुछ यूनिट को सील कर दिया गया, ताला लगा दिया गया और संपत्ति कर भी अनाप शनाप लगा करके इंडस्ट्री पे थोपा गया उस ज़मीन पर जिस ज़मीन पर संपत्ति कर लगता ही नहीं है। हमारा जो कानून है वो chhattisgarh और, और madhya प्रदेश जब एक साथ बना था, एक साथ एक वही कानून नगर निगम पालिका का लगता है, जिसमें कि यह लड़ाई, ये चीज़ें chhattisgarh में भी हुई हैं, पर chhattisgarh सरकार ने उसको संपत्ति कर से मुक्त कर दिया गया है। मेरी अपेक्षा भी ये है, चूँकि हाल ही में किया है, हो सकता है हमारी सरकार भी जो अभी गत सरकार रही है उसमें भी हमने काफ़ी कोशिश की है। सीएम सर को भी हमने बोला है, अपने हम डेलीगेशन लेके पीएस सेक्रेटरी के पास भी गए थे, वो सारी मंत्रणा हुई हैं। मैं ये अपेक्षा रखता हूँ कि आने वाली सरकार, चाहे वो congress की हो या bjp की हो, यदि ये संपत्ति कर आरोपित किया गया तो कोई भी इंडस्ट्री जब madhya प्रदेश के अंदर सर्वाइव नहीं कर सकती, क्योंकि संपत्ति कर दे करके जहाँ पर आप दो रुपये पाँच रुपये पर ज़मीन दे रहे हैं, वहाँ पर आप करोड़ों रुपए में संपत्ति कर लगेगा। संपत्ति कर घर पे अपनी अपनी प्रॉपर्टी पे लगता है। हम लोग यहाँ रोजगार देते हैं, कंडीशनल है, यदि हम आज रोजगार देना बंद कर दें तो सरकार हमारी पूरी संपत्ति जब्त कर लेगी। तो ऐसे केसेस में मेरी बिल्कुल ये अपेक्षा है सरकार से, जो भी सरकार बने, कि जैसे chhattisgarh में हुआ है वैसे ही madhya प्रदेश में भी, क्योंकि वो भी हम भाई भाई हैं, ये संपत्ति कर हम पर नहीं लगना चाहिए और ये सरकार को समझ में आना चाहिए।
सर, आप क्या सोचते हैं बजाज साहब?
मैं संजय बजाज मैं संजय बजाज यहाँ फर्नीचर और कूलर निर्माण के उद्योग में हूँ। पिछले कई सालों से मैं ये देख रहा हूँ कि फर्नीचर क्लस्टर की बात होती है यहाँ पर।
बिल्कुल
फर्नीचर के बहुत अच्छे स्किल्ड लेबर हैं यहाँ पर, कूलर की बहुत अपार संभावनाएं हैं यहाँ पर। अगर फर्नीचर क्लस्टर के ऊपर जल्दी काम करें तो मैं अगली सरकार से यही अपेक्षा करूँगा कि इस मुद्दे पर, इस मुद्दे को जल्दी से जल्दी त्वरित रूप से इसको ठीक करें और भूमि
जी आवंटित करें काम करें।
आवंटित करें और उस पर ऊपर काम करें।
संजय भाई थैंक यू. श्रीवास्तव साहब, आप क्या उम्मीद लगाए हैं अगली सरकार से?
मैं एन के श्रीवास्तव, मैं यहाँ पर टाइल्स बनाने का काम करता हूँ। मैं चाहता हूँ कि आने वाले जो भी सरकार हो, जो मूलभूत सुविधाएँ आम पब्लिक को दी जाती हैं, उद्योगों को भी तरफ ध्यान देते हुए मूलभूत सुविधाएँ उपलब्ध कराई जाएँ, यही हम अपेक्षा करते हैं सरकार से।
सर मैं अभिषेक शुक्ला।
शुक्ला साहब।
हाँ जी जे एम डी प्लास्टिक का प्रोपराइटर। सर मेरे को एक तकलीफ़ ये है, मतलब इंडस्ट्री में शायद इन लोगों ने बात नहीं करी, जितने एम एस एम ई यूनिट हैं जो नए स्टार्टअप आ रहे हैं, इनके पास कम पूंजी रहती है। कम पूंजी के लिए डी आई सी आपको सब्सिडी मुहैया कराता है, लेकिन उस सब्सिडी में भी आरक्षण घुसड़ दिया गया है। हाँ, मतलब अगर आप 40% अपनी सब्सिडी लेके जाएंगे तो आपको 70% ओबीसी, 20% एससी, एसटी। अब आपको इस टाइम हमें क्या ज़रूरत है कि हमें एम्प्लॉय अच्छा मिले जो काम करे। अब हम उसमें भी कास्ट ढूंढेंगे, तो ये स्थिति है कि हम अपना काम देखें कि अब इस, इस सब्सिडाइज के लिए भी हम कास्टिंग वो अरेंजमेंट करें। तो गवर्नमेंट को ये करना चाहिए जिसको जो आदमी काम के लिए मिल रहा है उसको रखें, मतलब उसके भी हम लोगों को थोप दिया गया अगर आप सब्सिडी लोगे तो आप इसको रखोगे, इसको रखोगे, इसको, तो बेसिकली कास्ट सिस्टम आरक्षण आपने यहाँ भी लागू कर दिया। और मुझे तो आज तक ये समझ में नहीं आया भैया, ये आरक्षण का जो सिस्टम है, कास्टिंग सिस्टम है, बनाया किसने? आप कम से कम उद्योग को तो छोड़े इस चीज़ से, हम काम पे ध्यान दें, हम लोग काम करने दीजिए। सब्सिडाई के लिए आपको बोलते हैं इस इंडियन के सर्टिफिकेट लगाओ, ये सब लगाओ, सब ये सब तो दिक्कत है ना। आपको उद्योग के लिए छोड़ा जाए कम से कम, मैं तो ये चाहता हूँ।
अब तो मुद्दा साहब जातिगत जनगणना का है, पूरे देश को ये मालूम हो जाएगा कि कहाँ पर कितने लोग हैं।
सर, जातिगत जनगणना का है तो जातिगत के हिसाब से फिर पढ़ाई लिखाई सब कुछ उसमें कराई दी जाए।
आइए। बिल्कुल बिल्कुल। क्या क्या आपका क्या उद्योग है, क्या परेशानी है, अगली सरकार से क्या उम्मीद है?
अ, मेरा नाम शिवशंकर गुप्ता है, बजरंग इंडस्ट्री से ताल्लुक़ रखता हूँ। मेरा इंटरलॉकिंग पेवर ब्लॉक और टाइल्स बनाने का काम है। मैं सरकार से यही चाहता हूँ, जो भी सरकार आने वाले समय में आए वो कम से कम मुफ्त की रेवड़ी और कर्ज लेना कम करे।
बहुत बिल्कुल सही है कि सरकारें आ रही हैं, मुफ्त की रेवड़ियां बांट रही हैं और आ, कर्ज लेती जा रही हैं। हमारे साथ आइए, आप एक यंग उद्योगपति हैं, हम चाहते हैं कि आप, आपकी क्या उम्मीदें हैं सरकारों से?
बस लाइट जो है सत, सतीश मुल्तानी, परफेक्ट हैचरी से हूँ मैं।
नाम क्या है आपका, किस उद्योग से?
और बिजली जो है 24 घंटे मुहैया करानी चाहिए। एक अलग से मिनिस्ट्री ऑलरेडी है, थोड़ा सा उसको इम्प्रूव करें, सभी अधिकारियों की जवाबदेही तय करें और जो काम डिले हो रहे हैं वो थोड़ा सा टाइमली हो जाए, क्योंकि नए आपके स्टार्टअप तभी चालू हो पाएंगे जब आप उनको फैसिलिटीज़ देंगे। चालू होते होते ही वो इतने पस्त हो जाते हैं कि वो वापस अपने जहाँ से आए थे वहाँ पहुँच जाते हैं।
है।
आप बताइए, आपने जब उद्योग शुरू किया था और अब क्या अंतर आ गया?
बाकी हम जब शुरू किया था तो बहुत बड़ा उद्योग था, अब ये सिमटता जा रहा है। अब अब जो कहाँ जा रहा है, हैदराबाद, हरियाणा, यहाँ पर छोटा होता जा रहा है, क्योंकि यहाँ कोई फैसिलिटी नहीं है, कोई सब्सिडी नहीं है। बिजली की सब्सिडी हरियाणा में ही मिलेगी, हैदराबाद में ही मिलेगी, लेकिन यहाँ कोई भी सुविधाएं नहीं है, इसीलिए थोड़ा कम होते जा रहा है।
उद्योगपतियों की अपनी अपनी समस्याएं हैं। जैसा मैंने पहले कहा था कि इन्होंने जो उद्योग खड़े किए हैं, ये सारे उद्योग अपनी मेहनत, अपनी हिम्मत और अपनी ताकत से खड़े किए हैं। सरकार से उन्हें वो सुविधाएं और वो जो मिलना चाहिए था वो ना तो फाइनेंस मिला है और ना इंफ्रास्ट्रक्चर।
हम चाहते हैं, ये सभी उद्योगपतियों की आवाज़ है कि ये चाहते हैं कि जो भी अगली सरकार बने वो उद्योगपतियों के लिए उद्योगों को सहायता देने वाली सरकार बने। यही लोग हैं जो देश में बेरोजगारी को ख़त्म कर सकते हैं, यही लोग हैं जो अपनी जीडीपी में अपना हिस्सा देते हैं और यही लोग हैं जो सबसे ज़्यादा टैक्स भी देते हैं। हमारी उम्मीद है कि अगली सरकार इन उद्योगपतियों की आवाज़ सुनेगी और मध्य प्रदेश को उन्नति के रास्ते पे ले जाएगी। वीरेंद्र शर्मा और मनोज श्रीवास्तव के साथ संजीव चौधरी, NDTV के लिए।